भेलोफंट्स आप सबीका सवागा थे लिना इस्किशन में आज मिआ शाट ने लेका लगे लेकिन्वीं कथल कैसे बनाती है मसाइदार कथल बना के तियार करेंगे बहुत ही कम तौने वाला साथ में आपको यह भी बताऊंगी कि कथल को काते हैं कैसे कि कि जब कथल काते हैं तो उसका तरीका भी आपको इस वीडियो में बताऊंगी तो बिना देरी करें चलें स्टार्ट करते हैं रेस्पी वीडियो का एंटिक जरूर देखें बैनिया पी कठल ले लिया है अब हम इसको छीलेंगे कठल को छीलने से पहले हमने हाथ में और चाकू में तेल लगा लिया था हमने आप एक कठल को छील लिया है अब हम चाकू के मैं दस से इसे पीचिस में कट कर लेंगे हमने चो कठल ले उसको छोड़ सोड़े पीसिस में कट कर लिया है मैंने यहां पर लगभा 500 क्राम कठल का यूस किया है इसमें हम डालेंगे नमक और हल्दी पाउडर और लाल मिश पाउडर सबी चीजों काम कठल में चील लेगे से लिक्स कर लेंगे मैं यहां पर ग्यास पर कड़ा जुड़ा दी है कड़हें में डाला हमने यहां पर सरसों का तेल हम करेंगे अपनी कठल को फ्राई कठल डालूंगे हमां तेल गराम होचिका करेंगे हम इसे चलाते हैं करेंगे तो अपने कठल को पांसे देस में तक चलाते हैं फ्राई करना है हम अब इसे बीच बीच में सोब थेज में चलाते रहना है अब करेंगे पांसेपन पर पूरा टमेंगे में फ्राई कर लिया है जब करेंगे हैं लोगा हुआज खेंगा तो हमने आप अपना पूरा कठल स्रॉण कर लिया है तो हमने यहां पर ले लिया प्याज लाल में चॉल है इन सभी को पीस के हम इनका एक पेस्ट बना के तियार कर लेंगे तो हमने यहां पर हरी मेश प्याज लेस्ट को पीस के इनका एक पेस्ट बना के तियार कर लिया है अब दालेंगे अपने प्याज का पेस्ट इसको मिक्स कर लेंगे तो आपनी प्याज को यहां पर गुल्डन कलर आने ताग इसे भूंचना है अपर कटोर लिए स्पूम डालेंगे हल्दी पाउडर धनिया पाउडर और लालमिश पाउडर तो इसमें पाउडर डालेंगे और शक्छी तरह कैसे मिक्स कर लेंगे ताब देख्शे कि इसमें बुड़न कलर आना चुरो गया जमारी प्याज़ है वह बुंची चुकी है तो इसमें मसाले बाला भूल डाल देंगे और फिवपासे डालेंगे थोड़ा पानी अमें इसे च जब आए जब नाग देंगे और उसे पकनी के लिए छोड़ देंगे जो भी तिया अपक चुक आँगे अब नो पक्ते का लगबक 5 मिट हो चुका है तो आप देख सेटे हैं मसालों ने तेल चोड़ दी और यह अच्छ तरी के से पक चुके हैं अपना कठल डाल लेंगे कठल को अच्छी करीगे से मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे तो आप देखने थे कठल के साथ हमारे जो मसाले वची तरीके से मिक्स हो चुके है बढ़ें लिट देख देख देंगे और इसे 2 मिट तक पकाएंगे मीडियम फ्लेम में इसके लिट हटाएंगे दो मिट होचके निए बहुत ही बढ़िया कि स्मेल आरी है बढ़िया सी भीचू है तो हम इसमें पाने डालेंगे तो हम डालेंगे हम सुगी असाला इसको मिक्स कर देंगे हम इसको धांग देंगे और इसको पकने के लिए खोड़ेंगे लोग फ्लेम में लगभख 10 मिर्ट तक 10 मिर्ट हो जगे हैं इसके लेटर डाएंगे तो माई जो कठ्था लव पक्क एक जम तयार हो गया है बन गया यह अच्छ तरीक से पक चोगा है इसमें बात बड़ी है स्मेल भी आ रही है तुम डाल देंगे इसके पहारा धनिया रेसिपी को अंग तक जरूर देखें रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें चैनल को सब्सक्राइब करें और बल लागएं को प्रेस करना ना भूले ऐसे मज़दार वीडियो के लिए और कमिन करको ज़़दाएं आपको माई रेसिपी कैसी लगी अगर पर फालो करना ना मूले मिलते हैं अगले वीडियो में मज़दार रगदम टेस्ट रेसिपी के साथ बने रही है हमारे साथ रीनास किछिन में